हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आप लोगों के साथ राजस्थान की बहुत ही फ़ेमस डिश gatte ki sabji की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैं इसे अपने तरीके से बनाऊँगी। gatte ki sabji मेरी one of the most favourite सब्ज़ी है और जब से मैंने इसे इस तरीके से बनाया तब से तो मैं इसकी फ़ैन हो गई हूँ। तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने मिक्सर ग्राइंडर में एक चम्मच जीरा डाला है, आठ से दस काली मिर्च, थोड़ा सा अदरक और आठ से दस लहसुन की कलियाँ डाल दिया है।
साथ में दो से तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और पानी डालकर इसका हम एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए पेस्ट अच्छा सा बन गया है। ये बहुत ही स्मूथ और बहुत ही फाइन पेस्ट बना है। अब हम गट्टा बनाने के लिए डो तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी बेसन ले लिया है, ये लगभग 150 ग्राम है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी, मिर्च और धनिया और हमने जो मसाला बनाया ना वो भी हम इसमें डेढ़ स्पून डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें हम बेकिंग सोडा और नमक डाल देंगे, सरसों का तेल डाल दें और इसे अच्छे से हमें मिला लेना है। तो मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी ताकि इसमें कोई भी गुठले या लम्स ना रह जाए। यहाँ अच्छे से मिल गया है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लूँगी। डो को आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट या बहुत ज़्यादा हार्ड ना करें। अगर सॉफ्ट रहेंगे तो हमारे जो गट्टे वो टूट सकते हैं और हार्ड रहेंगे तो गट्टे कड़े बनेंगे। तो जैसा हम रोटी बनाने के लिए डो तैयार करते हैं ना, हमें सेम वैसा ही रखना है। तो यहाँ पे देखिए डो जो है हमारा लगभग तैयार हो गया है। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे। अगर आप ऑयल नहीं डालेंगे तो ये हाथ में चिपकने लगेगा। तो आप हल्का सा ऑयल लगाकर इसे अच्छे से सान लें और यहाँ पे मैंने हाथ में भी थोड़ा सा ऑयल लगा लिया और इसे अब हम छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे टोटल तीन लोई बनाया है, आप इसका और भी ज़्यादा बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े बड़े-बड़े बनाए हैं। अब मैं यहाँ पे पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दी क्योंकि हमें गट्टे को बॉईल करना है। तो जब तक पानी गर्म हो रहा है तब तक हम गट्टे बना लेते हैं। तो मैं यहाँ पे हाथ की मदद से गट्टे बना रही हूँ। ये देखिए कितना परफेक्ट बना है ना। आप इसे किसी भी चीज़ पे रखकर भी इसे गट्टे का शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे तीनों गट्टे जो है बनकर तैयार हो गया, पानी भी अच्छे से उबल गया है। तब हम इसमें गट्टे डाल देंगे और इसे ढककर अच्छे से उबाले आने देंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छी अच्छी उबाले आने लगी है और बेसन के ऊपर जो छोटे छोटे बबल्स आए हैं वो संकेत कर रहा है कि जो हमारा गट्टा है वो बहुत ही सॉफ्ट बना है। यहाँ आठ से दस मिनट हो गए हैं और गट्टा भी हमारा अच्छे से उबल गया है। तो इसे अब हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। गट्टा इतना सॉफ्ट था कि एक मेरा टूट भी गया। आप इसे आराम से निकालें। अब हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। गट्टा जो है ठंडा हो गया है और मैं इसे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि ठंडा होने के बाद भी ये एकदम सॉफ्ट है। तो अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। गट्टा में हमने थोड़ा सा सोडा डाला है और ऑयल डाला है, इस वजह से जो हमारा गट्टा वो एकदम सॉफ्ट बना है। ये देखिए, और अंदर से अच्छे से कुक भी हो रखा है। तो यहाँ पे मैंने सारे गट्टे को कट कर लिया है और अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे सैलो फ्राई कर रही हूँ, तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा सरसों तेल डाल दिया है और इसे दो मिनट तक हम अच्छे से भून लेंगे। गट्टे का कलर जब चेंज होने लगेगा, इसका मतलब है कि गट्टा जो है हमारा अच्छे से भुन गया है। तो ये देखिए हल्का सा सुनहरा कलर आ गया है, इसका मतलब गट्टा हमारा भुन गया है। तो अब हम इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसी कढ़ाई में हम सरसों तेल डालेंगे। सरसों तेल हम थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि हमें प्याज को थोड़ा सा डीप फ्राई करना है। तो मैं यहाँ पे एक छोटे से प्याज को डीप फ्राई कर रही हूँ। प्याज जब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम प्याज को एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज का कलर एकदम चेंज हो गया है। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। मैं यहाँ प्याज का पेस्ट बनाऊँगी। आप चाहे तो प्याज को बिना फ्राई किए हुए पेस्ट बना सकते हैं। अब उसी बचे हुए तेल में मैं एक सूखी लाल मिर्च, दो तीन तेजपत्ता, थोड़ा सा जीरा और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल दूँगी और एक मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइसली कट करके डाल दूँगी। प्याज का कलर जब चेंज हो जाएगा तब हम इसमें मसाला डाल देंगे जो हमने बनाकर रखा था। तो इसमें मैंने अदरक, जीरा और लहसुन डाला है तो हम इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। तो इसे ढककर हम दो तीन मिनट तक भून लेते हैं जब तक हमारा प्याज भी जो है ठंडा हो गया है। तो अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसे आप बिना पानी के ग्राइंड करें। यहाँ मसालों को हमने दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है। तब हम इसमें सूखे मसाले डाल देंगे। मैं इसमें एक टेबल स्पून मिर्ची पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दूँगी और इसे जो है अब हमें अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो मसाले को आप अच्छे से ढककर भूनें ताकि मसाला जो है अच्छे से कुक भी हो जाए और साथ ही साथ वो भुन भी जाए। तो मैं यहाँ पे मसाले को अच्छे से मैश भी कर रही हूँ, इससे हमारी करी बहुत ही स्मूथ बनेगी। अब मैं इसमें तीन से चार हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच चिकन मसाला या सब्जी मसाला और हमने जो प्याज ग्राइंड किया है वो डाल दूँगी और इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मैंने टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया है, वैसे भी टमाटर भी बहुत ही महंगे चल रही है। तो बिना टमाटर की ये स्वादिष्ट gatte ki sabji एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे देखिए मसाले जब अच्छे से भुन गए तब हम इसमें फेंटा हुआ दही डाल देंगे और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम जो है ऑफ कर दिया था ताकि दही जो हमारी ना फटे। तो हम दही डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हमने गैस को ऑन कर लिया और इसे अच्छा सा भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मसाला जो है हमारा अच्छा सा भुन गया है, ऑयल भी सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। तब हम इसमें जो फ्राई किया हुआ गट्टा है वो डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आप चाहे तो करी बनने के बाद गट्टा को ऐड कर सकते हैं, बट आप जब मसाले के साथ भी इसे भूनेंगे तो सबका फ्लेवर जो है एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे से कंबाइन हो जाएगा। तो यहाँ दो से तीन मिनट तक मैंने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए गर्म पानी डाल दिया, आप अपने अनुसार कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे और कसूरी मेथी को भी क्रश करके डाल देंगे। कसूरी मेथी जरूर डालें, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे ढककर हमें पाँच से छः मिनट तक अच्छे से कुक करना है। यह कंसिस्टेंसी मैं थोड़ी सी गाढ़ी रख रही हूँ क्योंकि मैं इसे रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। अगर आप इसे चावल के साथ खा रहे हैं तो आप यहाँ पे ग्रेवी को थोड़ा और पतला रख सकते हैं।
तो लास्ट में हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ हमारी gatte ki sabji एकदम परफेक्ट बनकर रेडी है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। यहाँ देखिए सब्जी हमारा कितना परफेक्ट बना है और जो हमारा गट्टा है वो भी काफ़ी सॉफ्ट बना है। मैंने इसे थोड़ा सा अलग तरीके से बनाने की कोशिश की है और ये बहुत ही परफेक्ट टर्न आउट हुआ था। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी प्लीज़ आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। ये gatta curry की recipe आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो फिर ठीक है, मिलती हूँ नई वीडियो में एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।